हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम HPU B.Ed. Entrance 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो मेनली Teaching Aptitude और Teaching Attitude के ऊपर बेस्ड होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, आपका जो एग्ज़ाम होगा HPU B.Ed. Entrance 2023 वो इकतीस मई को कंडक्ट किया जा रहा है एच पी यू द्वारा। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन जो है Teaching Aptitude और Attitude के, ये आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। आपको पता होगा Teaching Aptitude और Attitude के कुल चालीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने क्वेश्चन? चालीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपने एक बात याद रखनी है, ये जितने भी क्वेश्चन होते हैं ये अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। और आपने जब भी ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में करने हैं तो खुद को एज अ टीचर रख के करने हैं, एज अ टीचर रख के खुद को ये क्वेश्चन आपने सॉल्व करने हैं, क्योंकि और आपने पॉजिटिव वे में ही करना है, ये भी आपने याद रखना है। तो ये क्वेश्चन जो होते हैं ये अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ही होते हैं, ये आपने याद रखना है। इन क्वेश्चंस को जो आज क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ये previous HPU B.Ed. Entrance 2022 के एग्ज़ाम में पूछे गए थे, ताकि आपको थोड़ा आइडिया लग जाए कि HPU B.Ed. Entrance जो है वो क्या किस तरह के क्वेश्चन पूछता है Teaching Aptitude और Attitude के। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आज हम प्रीवियस क्वेश्चन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और आपने इतना याद रखना है, आपने इसको positive way as a teacher ही ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया है, वन हंड्रेड इलेवन में बोला गया कि ए टीचर शुड बी, एक शिक्षक होना चाहिए। तो एक शिक्षक क्या होना चाहिए, आपको पता होगा, एक शिक्षक जो होता है वो आपका मेहनती होने चाहिए, मेहनती होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। टीचर शुड बी डिलीजेंट, एक शिक्षक होना चाहिए मेहनती। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। यदि आपके कुछ छात्र कॉलेज परिसर में आपके साथ दुर्व्यवहार करते हैं तो आपको, if some of your pupils misbehave with you in the college campus you must. तो फ्रेंड्स देखिए, ये क्वेश्चन मैंने आपको बोला है, आपने as a teacher as a positive way में ये क्वेश्चन करने हैं। तो क्वेश्चन में बोला गया है, तो यदि कुछ छात्र जो है कॉलेज परिसर में आपके साथ दुर्व्यवहार करते हैं, दुर्व्यवहार करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, अपने चरित्र और विद्वता से उनके व्यवहार में सुधार करना चाहिए। Improve their behaviour by own by your own character and scholarship. ये जो है आपने याद रखना है। यदि आपके कुछ छात्र कॉलेज परिसर में आपके साथ दुर्व्यवहार करते हैं तो आपको अपने चरित्र और विद्वता से उनके व्यवहार में सुधार करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थर्टीन में बोला गया कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में पढ़ाना बेहतर है, क्यों है? At at primary level It is better to teach in mother tongue because, तो आपने देखा होगा प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में पढ़ाना जो है बेहतर है, क्यों है, इसका रीज़न क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 113 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, ये बच्चों को प्राकृतिक वातावरण में सीखने में मदद करता है। It helps children in learning in a natural atmosphere. तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, जब भी आपने ये Teaching Aptitude और Attitude के क्वेश्चंस करने हैं तो आपने खुद को as a teacher as a positive way में ही करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो होते हैं अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 में बोला गया है कि when the student become failed it can be understood that. तो इसमें बोला गया है कि जब एक छात्र जो है वो फेल हो जाता है तो उसका इसको it can be understood that, तो क्या समझा जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 114 का, the system has failed. तो अगर छात्र एक फेल हो जाता है तो मतलब जो सिस्टम होगा वो भी फेल हो चुका है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 में बोला गया कि लर्निंग ऑब्जेक्ट मीन, तो सीखने के उद्देश्य का जो अर्थ है वो क्या है? क्वेश्चन नंबर 115 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, इच्छित सीखने के परिणाम, इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। सीखने के उद्देश्य का जो अर्थ है वो आपका इच्छित सीखने के परिणाम है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 116 पे चलते हैं। शिक्षण के किस स्तर में शिक्षार्थी को अवधारणाओं के सकारात्मक और नकारात्मक उदाहरणों के बीच लंबे समय तक भेदभाव करने का अवसर मिलता है? In which level of teaching the learner gets opportunity to discriminate at length between positive and negative examples of a concept. तो क्वेश्चन नंबर 116 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। अवबोध स्तर जो है, अंडरस्टैंडिंग लेवल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Student student centering centric classroom is mean, तो छात्र केंद्रित कक्षा का जो अर्थ है वो क्या है? तो छात्र केंद्रित कक्षा का जो अर्थ होगा क्वेश्चन नंबर 117 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। पिछले तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, शिक्षक उन्मुख व्याख्यान को कम करना है, रिड्यूसिंग टीचिंग ओरिएंटेड लेक्चर्स, क्योंकि ये छात्र केंद्रित शिक्षा है, इसमें जो छात्र होगा वो आपका सेंटर में होगा, तो आपने सेंटर में रखना है और शिक्षक उन्मुख व्याख्यान को reducing teaching teacher oriented lectures को आपने क्या करना है, कम करना है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। एक व्यवस्थित विज्ञान जो स्वयं और पर्यावरण के साथ समायोजन प्राप्त करने के लिए नियम, कानून और सिद्धांत प्रदान करता है उसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 118 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, मानसिक स्वच्छता जो होगा, मेंटल हाइजीन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Systematic science which provides rules, laws and uh, principles of for achieving adjustment with self and the environment is called mental hygiene.
अगले प्रश्न पे चलते हैं। शिक्षण को इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 119 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, शिक्षकों द्वारा ज्ञान का प्रसारण और छात्रों द्वारा इसको ग्रहण करना है। इसको शिक्षण को परिभाषित कर सकते हैं, transmission of knowledge by teachers and it reception by the students. तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 में बोला गया कि गांव में तनाव है और आप वहां के शिक्षक हैं तो आप क्या करोगे। There is a tension among village and you are teacher there, what will you do. तो फ्रेंड्स देखा, मैंने आपको बोला था कि ये क्वेश्चन आपने एज ए टीचर करने हैं, एज ए पॉजिटिव वे में करने हैं, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। तो बोला गया कि किसी गाँव में तना तनाव है और आप वहाँ पर शिक्षक हो तो आप क्या करोगे। क्वेश्चन नंबर 120 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, आप उन्हें शांत करने की कोशिश करेंगे। ये आपने याद रखना है, आप उन्हें शांत करने की कोशिश करेंगे गांव में अगर तनाव है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 121 में बोला गया है कि the essential element of the syllabus for the children remained out of school should be. तो क्वेश्चन नंबर 121 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, वोकेशनल कॉम्पिटेंसीज जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। बुनियादी शिक्षा योजना का उद्देश्य क्या है? The purpose of basic education scheme is. तो पर्पस जो है बेसिक एजुकेशन का वो क्या है? क्वेश्चन नंबर 124 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, शिक्षा के लिए व्यक्तियों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए, to fulfil basic need of persons to do education. तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया क्वेश्चन 125 में कि एक नया शिक्षक जिसके साथ उसकी कक्षा में दुर्व्यवहार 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 किया जाता है वे छात्रों के साथ व्यवहार करेगा। At a new corner teacher who is maltreated in his class with will deal with the students by. तो एक नया शिक्षक जो है जिसके साथ उसकी कक्षा में दुर्व्यवहार किया जाता है तो वे छात्रों के साथ व्यवहार करेगा। कैसा व्यवहार करेगा? तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, अपने गुणों में सुधार करेगा और उनके सामने इसे अच्छे तरीके से व्यक्त करेगा। ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 126 पे चलते हैं। Which is the source of primary data. तो प्राइमरी डाटा का सोर्स कौन सा है? तो रिपोर्ट्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये आपका प्राइमरी डाटा के लिए सोर्स है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 128 में बोला गया है कि किसने शिक्षण को विशिष्ट गतिविधियों की एक संगठित प्रणाली के रूप में परिभाषित किया है और जिसका उद्देश्य शिक्षार्थियों को कुछ सीखने में मदद करना है। तो क्वेश्चन नंबर 128 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, स्मिथ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 129 पे चलते हैं। आपको शिक्षण देना पसंद है क्योंकि you like teaching profession because. तो आपको शिक्षण देना पसंद, पेशा पसंद है तो क्यों है, इसका रीज़न क्या है? क्वेश्चन नंबर 129 का जो राइट राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, क्योंकि आप इसमें रुचि रखते हैं, you are interested in it.
क्वेश्चन नंबर 130 पे चलते हैं। वैज्ञानिक ज्ञान का एक उदाहरण है, an example of scientific knowledge. तो वैज्ञानिक ज्ञान का जो उदाहरण होगा आपने बताना है कौन सा है इन ऑप्शंस में। क्वेश्चन नंबर 130 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, प्रयोगशालाएं और क्षेत्र प्रयोग, लेबोरेटरीज एंड फील्ड एक्सपेरिमेंट्स जो है वो आपका साइंटिफिक नॉलेज का एक एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नंबर one hundred thirty one में बोला गया कि मार्गदर्शन गतिविधियों में सबसे मौलिक गतिविधियों में से कौन सा पहले निष्पादित किया जाना चाहिए। Which one of the most fundamental of the guidance guidance activities should be executed first. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, सिलेक्शन ऑफ करिकुलम जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, पाठ्यक्रम का चयन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है नॉइस इज नोन एज। अगला प्रश्न है नॉइस इज नोन एज, तो शोर के रूप में जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, संचारण बाधा जो है, ट्रांसमिटिंग बैरियर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 133 पे चलते हैं। How will you demonstrate your impartial behaviour. तो क्वेश्चन नंबर 133 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, by making own behaviour more balanced and fair. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं प्राथमिक अगले प्रश्न में चलते हैं। प्राथमिक संगीत कार्यक्रम के निम्नलिखित उद्देश्यों में से एक न्यूनतम प्राथमिकता है। Of the following objective objectives of an elementary music program the one of the lowest priorities. तो क्वेश्चन नंबर 134 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, अवकाश सभा के लिए कलाकारों का एक समूह विकसित करना जो है, to develop a group of performers for holiday assemblies. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 135 पे चलते हैं। शिक्षण की प्रभाव प्रभावशीलता का आकलन किस आधार पर किया जाता है? Effectiveness of teaching has to be judged in terms of. तो क्वेश्चन नंबर 135 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, छात्रों के सीखने के परिणाम जो है, लर्निंग आउटकम्स ऑफ स्टूडेंट्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। शिक्षण के संज्ञानात्मक सिद्धांत का प्रस्तावक कौन है? The pro proponent of the cognitive theory of teaching. इस कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ टीचिंग जो है, कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ टीचिंग जो है उसके प्रस्तावक कौन है? क्वेश्चन नंबर 139 का जो राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन की अकॉर्डिंग टू आंसर की इस क्वेश्चन की सभी को आपको ग्रेस दी, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 140 में बोला गया कि निर्णय लेने का क्षेत्र है, the scope of decision making is. तो निर्णय लेने का जो क्षेत्र है वो क्या है? क्वेश्चन नंबर 140 का जो राइट आंसर है तो वो आपका संगठन है, ऑर्गेनाइजेशंस है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि शिक्षण के में मौखिक मार्गदर्शन सबसे कम प्रभावी होता है। तो शिक्षण में मार्ग मौखिक मार्गदर्शन जो होता है वो सबसे कम प्रभावी होता है, किस क्षेत्र में होता है? क्वेश्चन नंबर 143 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, कौशल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, यदि कोई छात्र कक्षा में बेहोश हो जाए तो आप सबसे पहले क्या करोगे? तो if a student becomes unconscious in the class what will you what will we you do first. तो यदि कोई छात्र कक्षा में बेहोश हो जाता है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे? एज अ टीचर मैंने बोला है आपने ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, as a positive way understanding based question होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 144 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, उसे प्राथमिक उपचार देंगे और किसी नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करने का प्रयास करेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, giving first aid to him her and trying to contact any nearby doctor. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 145 पे चलते हैं। एक शिक्षक के रूप रूप में कक्षा में अपनी प्रभावी उपस्थिति उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए सर्वोत्तम विकल्प का चयन करेंगे। As a teacher select the best option to ensure your effective presence in the classroom. तो क्वेश्चन नंबर 145 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, सुस्थापित मुद्रा को अपनाकर, adoption of well established posture जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया है कि प्रोहिबिशन एक्ट जो है 1986 जो है, निषेध अधिनियम जो है 1986, वो क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 136 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, 14 वर्ष की आयु तक के सभी प्रकार के बाल आश्रम को प्रतिबंधित करता है। जो निषेध अधिनियम 1986 है वो बताता है कि prohibits of all all type of children labour up to 14 years of age of child. अगले प्रश्न में चलते हैं। शिक्षक प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए शिक्षा में अंतःक्रिया विश्लेषण श्रेणी प्रणाली का विकास किसने किया? Who developed the interaction analysis category system in education for increasing the teaching effectiveness? तो क्वेश्चन नंबर 137 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, फ्लैंडर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है NUEPA is mainly concerned with. तो न्यूपा जो है उसका जो मेनली कंसर्न्ड है किसके साथ संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 138 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, एजुकेशनल प्लानिंग। एजुकेशन प्लानिंग जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। NUEPA is mainly concerned with education planning. तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि भाई बहन, माता पिता और शिक्षक बच्चों के लिए डैश। तो भाई बहन, माता पिता और शिक्षक बच्चों के लिए डैश के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। Siblings, parents and teachers are important source of dash for the children. तो क्वेश्चन नंबर 141 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, भाई बहन, माता पिता और शिक्षक बच्चों के लिए अभिप्रेरणा के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। शिक्षा के क्षेत्र संघर्षों और भ्रांतियों से व्याप्त है क्योंकि the field of education is permeated by conflicts and misconception because. तो शिक्षा के क्षेत्र में संघर्षों और भ्रांतियों से व्याप्त है क्यों है? क्योंकि आपको पता होगा शिक्षण में आने वाली समस्याएं और सामना करना कठोर वैज्ञानिक जांच के लिए उत्तरदायी नहीं है। Problems are and encountered in teaching are not not amenable in rigorous scientific in investigation. अगला प्रश्न है, verbal guidance is least effective in teaching. तो आपको पता होगा verbal guidance is least effective in teaching है किसमें है। क्वेश्चन नंबर 143 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, स्किल्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रभावी शिक्षण में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख व्यवहार है। Which one of the following is the key behaviour in effective teaching. तो क्वेश्चन नंबर 146 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, छात्र विचारों और योगदान का उपयोग करना जो है, using student ideas and contribution जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, अनौपचारिक शिक्षा है, इनफॉर्मल एजुकेशन इज, तो अनौपचारिक शिक्षा जो है वो कौन सी है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, आजीवन जो है लाइफ लॉन्ग है, informal education is life long, option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 148 पे चलते हैं, smallest unit of meaning in a languages. तो ये क्वेश्चन जो है कई बार पूछा गया है, किसी भाषा में अर्थ की जो सबसे छोटी इकाई है वो कौन सी है। Smallest unit of meaning in a languages, तो आपको पता होगा मॉर्फीम जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, आसान प्रकार के परीक्षण विश्वसनीय नहीं होते हैं क्योंकि easy type test are not reliable because. तो आसान प्रकार के जो परीक्षण होते हैं वो विश्वसनीय नहीं होते हैं, क्यों नहीं होते हैं, क्योंकि आपको पता होगा उनकी जांच परीक्षक के मूड से प्रभावित होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, their checking is affected by examiner mood. इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति का उद्देश्य है, the purpose of new education policies. तो नई शिक्षा नीति का जो उद्देश्य है वो क्या है, वो आपको पता होगा संपूर्ण शिक्षा प्रणाली में सुधार करने के लिए, to improve the whole education system. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हमने न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में भी कल कल की वीडियो में थोड़ा डिस्कस किया था। इसका जो पैटर्न है वो आपका five plus three plus four होगा, five plus three plus four जो है वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी का पैटर्न है 2020 का, ये भी हमने डिस्कस किया था। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने Teaching Aptitude और Attitude के क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPU B.Ed. Entrance 2022 के एग्जाम में पूछे गए थे। तो मैंने आपको बोला है कि आपने इन क्वेश्चंस को जब सॉल्व करना है एग्ज़ाम में भी, या फिर आपने अगर मॉक टेस्ट लगाना है, प्रैक्टिस करनी है, तो खुद को as a teacher, as a positive way और अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ये क्वेश्चन होंगे। तो आपने एज आ टीचर ये क्वेश्चन करने हैं और पॉजिटिव वे में करने हैं, क्योंकि ये अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। 40 क्वेश्चन कुल पूछे जाते हैं, तो ये आपकी पॉजिटिविटी को दर्शाते हैं। ये क्वेश्चन जो है वो आपके बस पॉजिटिव और अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होंगे। एज आ टीचर खुद को आपने खुद, खुद को एज आ टीचर रख के ये क्वेश्चन करने हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप HPU B.Ed. Entrance 2023 की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ पर आपको बीएड एंट्रेंस के रिलेटेड 35 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।